प्रिय साथियों, नमस्कार। मैं आज आपके समक्ष पुनः एक विचार लेके प्रस्तुत हूँ और ये विचार है कि एक सफल व्यक्तित्व के जीवन में, सफल आदमी के जीवन में ऐसे कौन से पहलू हैं जो हम सबको आकर्षित करते हैं, या मैं दूसरे शब्द में कहूँ कि हर व्यक्ति सफल होना चाहता है जीवन में, तो ऐसे कौन से गुण हैं, ऐसी कौन सी विषय वस्तु हैं जिन्हें हम अगर अपने अंदर आत्मसात करें तो हमें जीवन की सफलता और अच्छे जीवन को जीने का एक आयाम मिलेगा। तो साथियों, मैं आपसे चर्चा करना चाहता हूँ फाइव ई। अगर हम इन पांच जो ई हैं, जिनसे मैं अलग-अलग पांच शब्द बोलूँगा आपके सामने, अगर उनका हम जीवन में अनुसरण करें, उनको ग्रहण करने की कोशिश करें, तो निश्चित रूप से एक सम्यक जीवन हम जी सकेंगे। और इस 10 से 12 मिनट के विचार विमर्श के बाद आप देखना कि आप देश विदेश में समय और काल के विपरीत आप जब भी किसी पर्सनैलिटी को देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये पांच घटक, ये पांच फैक्टर आपको उन व्यक्तित्व के अंदर मिलेंगे जिन्होंने जीवन की सफलताएं पाई हैं, जिन्होंने एक समाज में एक अपना विशिष्ट स्थान प्राप्त किया है। तो चलते हैं, पांच ई क्या हैं। साथियों, पहली ई है education, शिक्षा। सफल व्यक्ति होने के लिए ज़रूरी है कि हम ज्ञान अर्जित करें, और यहाँ शिक्षा का मतलब केवल डिग्री लेना नहीं है। शिक्षा आपको विभिन्न रूप से सशक्त करती है, एम्पावर करती है, इनेबल करती है। शिक्षा आप में ग्राह्यता लाती है। शिक्षा के बहुत सारे आयाम हो सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि शिक्षा सबसे महत्वपूर्ण रोल है वो आपको विषम परिस्थितियों में बेहतर सॉल्यूशन देना, बेहतर ऑप्शन देना, ये शिक्षा का एक बहुत बड़ा आयाम है। हम अक्सर देखते हैं कि हम शिक्षा को केवल और केवल एम्प्लॉयमेंट के लिए, अपनी लाइवलीहुड के लिए देखते हैं, और अक्सर जब हम पढ़ने लिखने के बाद, डिग्री हासिल करने के बाद किसी काम पे लग जाते हैं, चाहे वो कोई एम्प्लॉयमेंट हो या हम अपना निजी कार्य करें, तो हम शिक्षा ग्रहण करना या तो बंद कर देते हैं और या उसको कम कर देते हैं। मेरा शिक्षा से मतलब कदापि ये नहीं है कि आप हर समय कोई डिग्री लेने की कोशिश करें। शिक्षा का मतलब है कि नई नई चीज़ों को जानना, लोगों से आप उनके जो अनुभव हैं उनको साझा करना। आप जब भी घर जाएं तो ये देखिए कि आज मैंने जीवन में क्या सीखा। ये सीखना ही शिक्षा है। तो पहला घटक हुआ education. दूसरा है experience. शिक्षा के बाद अगर आपने अपने क्षेत्र में अनुभव नहीं पाया तो आपका जो व्यक्तित्व है वो अधूरा रहेगा। उस शिक्षा का लाभ आपको तभी है जब आप अपने क्षेत्र में या संदर्भित विषय वस्तु में आप अनुभव प्राप्त करें। तो सफल व्यक्तित्व के लिए आवश्यक है कि शिक्षा के बाद आप बेहतर अनुभव लें। उसके बाद आता है तीसरा exposure. आपको अलग-अलग लोगों से मिलना, अलग-अलग माहौल में काम करना, अलग-अलग परिस्थितियों में किस तरीके से आपकी शिक्षा और जो अनुभव है वो दूसरे लोगों को किस तरीके से उन्होंने उस क्षेत्र में काम किया है। तो ये जो आपका exposure है, exposure से साथियों बहुत बड़ा लाभ मिलता है। और मैं आपको अपने ही जीवन के बारे में बताता हूँ कि मैं इस लगभग 32 साल के सेवा काल में, जो मेरा पुलिस और प्रशासनिक सेवा काल रहा अब तक का उत्तर प्रदेश में, उसमें मैंने पाया कि जितना आपका बेहतर exposure होगा उतना ही आपका बहुआयामीय स्वरूप बनेगा। आपके सोचने की जो क्षमता है, आपके सोचने का जो आयाम है वो बढ़ेगा। तो exposure बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप कूप मंडूक होकर के रह जाएंगे। कितने भी आप शिक्षित हों, कितनी बड़ी डिग्री आपने ली हो, चाहे कितनी बड़ी संस्थान से किसी यूनिवर्सिटी से डिग्री ली हो, अगर आपका exposure नहीं है, नियमित रूप से अगर आपने जो सफल लोग हैं या असफल लोगों की भी जो परिस्थितियां रही हैं उनसे भी बहुत बार हमें सीखने को मिलता है। तो exposure बहुत महत्वपूर्ण है। तो तीसरा बिंदु हुआ exposure. अब चलते हैं हम चौथे ई की तरफ, वो है ecosystem. आप कितने भी शिक्षित हों, आपके पास अनुभव भी है, आपके पास exposure भी है, लेकिन जहां आप काम करते हैं वहां का वातावरण, ecosystem, वो बहुत ही दूषित है, बहुत ही एनीमिक है। हर आदमी एक दूसरे की टांग खींचता है या कोई और ऐसा माहौल है जिसकी वजह से आपको एक उचित वातावरण नहीं मिलता। तो ecosystem का फ्रेंडली होना, कंजीनियल होना, बेहतर होना, ये बहुत ज़रूरी है। और मैं हर संस्थान के लिए कहना चाहता हूँ कि जब तक आपका ecosystem अच्छा नहीं होगा तो आपका संस्थान या आपकी ऑर्गेनाइजेशन, आपका देश आपका समाज कभी भी उन्नति नहीं कर सकता। तो ये हर व्यक्ति का, किसी भी समाज में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में हर मेंबर का ये दायित्व है कि वो ecosystem को बेहतर बनाए। ये बहुत महत्वपूर्ण विषय है और अक्सर हम देखते हैं कि आपस की ईर्ष्या, एनवी, एक दूसरे को बेइज्जत करना, टॉन्ट करना, इस सबसे एक माहौल बिगड़ता है। तो साथियों, इस माहौल को हम कैसे सुधारें, अपने कार्य क्षेत्र में, अपने समाज में हम कैसे ecosystem को इनेबल करें और लोग जो हमारे साथी हैं उनको हम कैसे आगे बढ़ाने का प्रयास करें, ये भी एक सफल समाज के लिए, समा, सफल व्यक्तित्व के लिए बहुत ज़रूरी है। अंतिम जब ये चार ई जब आप पा लेंगे तो लास्ट है, जब आपका एक लेवल हो जाएगा तब है excellence. और यहाँ जितने भी बड़े-बड़े व्यक्तित्व आपने देखे हैं, चाहे वो महात्मा गांधी जी हों या और विदेशों में भी आप किसी भी व्यक्तित्व को देखें, पॉलिटिकल हो सकते हैं वो, साइंटिफिक हो सकते हैं, इकोनॉमिस्ट हो सकते हैं, उनमें excellence तब आती है जब ये चार जो ई हमने पहले चर्चा की, जब वो आपको पूर्ण हो जाएंगे आप, तब आप excellence. excellence का मतलब है जो एग्जिस्टिंग सिनेरियो है, जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है, उसको और कैसे बेहतर करना, उसे आदर्श स्थितियों में कैसे लाना। तो आदर्श स्थिति में आप तभी ला पाएंगे जब आपका एक समाज के अंदर, उस क्षेत्र के अंदर एक हैसियत बन चुकी हो। तो excellence हर व्यक्ति के लिए हर समय ला पाना इतना संभव नहीं है। आप अपने लिए excellence ला सकते हैं, बात ठीक है कि आप अपने काम को और बेहतर करें, वो भी एक excellence का पार्ट है, लेकिन सामाजिक excellence के लिए ज़रूरी है कि आप एक निरंतर कार्य को बेहतर ढंग से करें। आपका अपना जब एक पोजीशन हो जाती है समाज के अंदर, तो जिन चीज़ों को आप करते हैं उनमें एक अलग छवि बनती है और वो एक excellence की स्टेज पर आता है। तो साथियों, मैं पुनः आपसे ये अनुरोध करूंगा कि जो भी काम हम करें वो ईमानदारी के साथ, लगन के साथ, निष्ठा के साथ करें। हम अपना जो समाज है उसमें एक भाईचारा, एक दूसरे के साथ आगे हाथ से हाथ पकड़ते हुए, एक दूसरे का कंधे से कंधे मिलाते हुए, सहयोग करते हुए हम आगे बढ़ें। तो अगर हम इन पांच ई पे कार्य करेंगे और इनको ध्यान में रखेंगे तो निश्चित रूप से हमारा स्वयं का व्यक्तित्व भी बढ़ेगा और सामाजिक दायित्वों का भी हम बेहतर निर्वहन करेंगे, जिससे हमारा राष्ट्र, हमारा समाज, हमारा देश और संसार सुखी होगा, समृद्ध होगा, शांति होगी और हम एक दूसरे के साथ बेहतर जीवन जी सकेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार।